हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, ladies half jacket, girls top, frock, kurti किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। इन सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 20 के मल्टीपल फंदे लेकर 6 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 20 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 20 फंदे गिन लीजिए, फिर से 20, फिर से 20, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके 6 फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और 10 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। इस डिज़ाइन को ladies cardigan, ladies half jacket, girls top, kurti, इन सभी प्रोजेक्ट पर आप ऐसे स्टार्टिंग से ही बनाना चाहें तो फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से, इसमें पहले उल्टी उल्टी बना लीजिए और उसके बाद इस डिज़ाइन की आप स्टार्टिंग कीजिए। अगर आप इसमें कोई बॉर्डर बनाना चाहती हैं तो बॉर्डर बनाने के बाद इसमें सीधी साइड से इस डिज़ाइन को शुरू कर सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं 46 फंदे, 20 के मल्टीपल करके और 6 फंदे एक्स्ट्रा। जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ, तो ध्यान दीजिएगा कि इसकी पहली सिलाई कैसे बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए ये आपकी अपनी मर्जी है। मैं हमेशा ही उल्टा बना कर लेती हूँ। अब यहाँ से हमारा ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए धागे को इस तरह से पीछे करेंगे और इस तरह से पकड़ के इसको डबल करेंगे और आगे की तरफ ऐसे ले आएंगे। अब ये वाला धागा हमारा खींचने वाला है, इसको छोड़ देंगे। ये वाला टाइट है जिससे हमने फंदा बनाया है। अब इसको अपनी तरफ ही रखेंगे और इस टाइट वाले से दो फंदे उल्टे बनाएंगे। देखिए एक और ये दो। अब हमारा ये जो खींचने वाला फंदा है इसको बैक साइड पर ऐसे खींच देंगे। अब देखिए धागे को फिर से अपनी तरफ ले आइए और इसको ऐसे फोल्ड करके डबल करके लेकर आना है। फिर से ये जो हमारा टाइट वाला है जिससे हमने दो फंदे बनाए इसको पकड़ेंगे, ये जो लूज वाला है इसको छोड़ देंगे और दो फंदे यहाँ उल्टे बनाएंगे। देखिए एक और ये दो। अब ये जो खींचने वाला है इसे हम पीछे की तरफ ऐसे खींच देंगे। तो स्टिच को छोड़कर देखिए चार फंदे हमारे बन गए हैं। अब धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और चार फंदे उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएँगे। एक, दो और ये तीन। फिर धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएँगे। एक और ये दो। फिर से धागा पीछे ले जाएँगे और तीन फंदे सीधे बनाएँगे। एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ करेंगे और चार फंदे उल्टे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। अब ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने ये बीस फंदे का डिज़ाइन बनाया है। आपके जितने भी फंदे हों, यही डिज़ाइन बार बार रिपीट करते जाना है। तो देखिए मैं आपको फंदे गिनकर बता देती हूँ। चार फंदे का ये डिज़ाइन है, फिर चार उल्टे बनाए, तीन सीधे, दो उल्टे, तीन सीधे और चार उल्टे। तो यही डिज़ाइन बार बार रिपीट करना है। फिर से इस डिज़ाइन की स्टार्टिंग हो रही है, देखिए धागे को इस तरह से फोल्ड करके अपनी तरफ़ ले आएँगे। ये जो टाइट वाला है इसे पकड़ेंगे और दो फंदे उल्टे बुन देंगे, एक और ये दो। अब ये जो हमारा खींचने वाला है इसको बैक साइड से ऐसे खींच देंगे। फिर से इस धागे को ऐसे पकड़ेंगे, फोल्ड करके अपनी तरफ़ ले आएँगे। ये देखिए टाइट वाले को पकड़ लेंगे, लूज वाले को छोड़ देंगे और दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक और ये दो। अब ये जो खींचने वाला है इसे बैक साइड पर हम इस तरीके से खींच देंगे। फिर धागे को अपनी तरफ़ ले आएँगे और चार फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे और दो फंदे उल्टे बना देंगे। धागे को पीछे ले जाएँगे और देखिए यहाँ पर तीन फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ करेंगे और चार फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। तो देखिए दोबारा से हमने बीस फंदे का डिजाइन ऐसे बना लिया है। तो जितने भी फंदे हों ऐसे ही बीस बीस फंदे का ये डिजाइन है, इसी को रिपीट करते जाइए। लास्ट में देखिए यहाँ पर पांच फंदे बचे हैं, इसको ऐसे पकड़ेंगे और फोल्ड करके अपनी तरफ लेकर आएंगे। टाइट वाले को पकड़ेंगे और दो फंदे इससे हम उल्टे बना देंगे। लूज वाले को, जो कि हमारा खींचने वाला धागा है, इसको बैक साइड से खींच देंगे। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे ऐसे फोल्ड करके।
अब ये जो टाइट वाला है इसे पकड़ेंगे और दो फंदे हम उल्टे बनाएँगे। खींचने वाले धागे को बैक साइड से ऐसे खींच देंगे। लास्ट का फंदा स्टिच है, इसे धागा अपनी तरफ़ करके उल्टा बुन देंगे। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। जो फंदे इस साइड पर उल्टे बनाए वो यहाँ सीधे हो जाएँगे, जो यहाँ पर सीधे बनाए हैं वो यहाँ उल्टे हो जाएँगे। लेकिन ये जो हमने चार चार फंदे का डिजाइन बनाया है बीच में, ये हमारे उल्टी साइड पर उल्टे ही बनेंगे। देखिए, पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए। अब एक स्टिच के बाद देखिए, अगर स्टिच को मिलाते हैं तो दो हो गए हैं। अब ये तीन, चार और ये पाँच, तो ये स्टार्टिंग में देखिए आपके पांच फंदे इस तरह से उल्टे आ गए हैं। अब ये वाले चार फंदे सीधी साइड पर उल्टे हैं तो धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ ले आएंगे और तीन फंदे यहाँ उल्टे बना देंगे। धागे को पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे हो जाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ और ये देखिए एक, दो और ये तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे और चार फंदे ये सीधे। तो ये देखिए यहाँ तक हमारा ये बीस फंदे का डिजाइन आ गया है स्टिच को छोड़ के। फिर से इसे रिपीट करना है, चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, तीन उल्टे। धागे को अब पीछे ले जाएंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ करेंगे। आपके जितने भी फंदे हों ऐसे ही डिजाइन को रिपीट कीजिए। लास्ट में आपके पांच फंदे बचेंगे, चार डिजाइन के हैं और एक स्टिच है, इनको उल्टा बना देंगे। दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए। पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए। उल्टा बुनने के बाद देखिए इसे ऐसे फोल्ड करेंगे और अपनी तरफ ले आएंगे। टाइट वाले को पकड़ेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे। ये जो चार फंदे का डिजाइन है हर सीधी सिलाई पर ये ऐसे ही बनेगा। उल्टी साइड पर ये फंदे आपके उल्टे हो जाएंगे।
इस तरह से फोल्ड करके अपनी तरफ़ ले आएँगे, टाइट वाले को पकड़ेंगे और ये दो फंदे उल्टे बुन देंगे। ये जो हमारा खींचने वाला है इसे बैक साइड पर ऐसे खींच देंगे। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे। ये जो चार फंदे उल्टे हैं इनमें से तीन बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा पीछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा। इन दो फंदे में आगे की साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। अब ये दो फंदे भी हम सीधे ही बुन देंगे, एक और ये दो। अब धागे को अपनी तरफ़ ले आएँगे। देखिए यहाँ पर हमने जो दो का एक किया तो एक फंदा कम हो गया। उसके लिए सलाई पर इस तरह से धागा लपेट कर एक जाली बना देंगे और ये दो फंदे यहाँ उल्टे हो जाएँगे। अब देखिए हमें यहाँ पर भी दो का एक करना है तो उसके लिए हम यहाँ पहले जाली बनाएँगे। तो धागा अपनी तरफ़ है, इस फंदे को सीधा बनाया तो यहाँ जाली आ गई। ये वाला भी फंदा सीधा। अब ये जो फंदा है इसको लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे, ये सीधा ये उल्टा। बैक साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का यहाँ एक कर देंगे तो जो हमने जाली से पहले बढ़ाया वो यहाँ घट गया। धागा अपनी तरफ़ करेंगे और ये तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब यहाँ से यहाँ तक हमने जो डिजाइन बनाया इसी को फिर से रिपीट करना है। इस तरह से अपने इस ऊन के धागे को ऐसे पकड़ के अपनी तरफ़ ले आएँगे, टाइट वाले को पकड़ेंगे और दो फंदे उल्टे बुन देंगे। अब ये जो खींचने वाला है इसे पकड़ेंगे और बैक साइड की तरफ़ खींच देंगे। फिर से इसे फोल्ड करके अपनी तरफ़ ले आएँगे। ये जो हमारा खींचने वाला है इसे छोड़ के टाइट वाले को पकड़ के इससे दो फंदे उल्टे बुन देंगे। फिर से इसको बैक साइड की तरफ़ खींच देंगे। अब ये जो चार उल्टे दिख रहे हैं इसमें से तीन बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे ले जाएँगे, ये उल्टा ये सीधा। टाइट हो तो ऐसे लूज कर सकती हैं। फिर आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक। अब दो फंदे ये सीधे। जो फंदा यहाँ पर दो का एक करने से कम हो गया, धागा अपनी तरफ़ ले आएँगे, लपेट कर एक जाली बना देंगे और दो फंदे उल्टे। अब आगे हमें दो का एक करना है, उससे पहले जाली बनाएँगे। धागा अपनी तरफ़, एक फंदा सीधा बनाया तो एक यहाँ पर बढ़ गया, ये वाला भी हम सीधा बुन देंगे। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, बैक साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का यहाँ एक फंदा कर देंगे। धागा अपनी तरफ़ तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। आपके जितने भी फंदे हों ऐसे ही डिजाइन को बनाते जाइए। अब देखिए धागे को फोल्ड करके अपनी तरफ ले आएंगे। दो फंदे पहले ये हम उल्टे बुनेंगे, फिर इस फंदे को, ये जो धागा इसको बैक साइड पर खींच देंगे, फिर से फोल्ड करके अपनी तरफ ले आएंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, फिर से इसको बैक साइड पर खींच देंगे और स्टिच को हम उल्टा ही बुन लेंगे। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी चौथी सिलाई और उल्टी साइड पर। चौथी सिलाई पर जो फंदे उल्टे दिखें उनको उल्टा बनाइए और जो फंदे आपको सीधे दिखें उनको सीधा बनाइए। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपको बनाकर दिखा देती हूँ, आगे आपको उल्टी साइड की सिलाइयाँ ऐसे ही बुननी हैं। अब देखिए ये पांच फंदे हमें उल्टे दिख रहे थे तो उल्टे बनाए। अब धागा पीछे करेंगे, ये वाले तीन फंदे सीधे दिख रहे हैं तो इनको हम यहाँ सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे और ये देखिए एक, दो, तीन, पहले तीन थे, अब ये जाली वाला बढ़ गया तो चार यहाँ उल्टे आ गए। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे, एक और ये दो और ये तीन। ऐसे करते हुए इस सिलाई को मैंने बना लिया है। अब आज ये इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई को ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या बनाइए। अब फिर से देखिए धागे को ऐसे पकड़ के फोल्ड करेंगे और अपनी तरफ ले आएंगे। टाइट वाले को पकड़ेंगे और दो फंदे इसे हम उल्टे बुन देंगे। ये जो हमारा खींचने वाला है इसे बैक साइड पर खींच देंगे। फिर से धागा अपनी तरफ ले आएंगे और ऐसे फोल्ड करके अपनी तरफ ऐसे रखेंगे। ये जो हमारा टाइट वाला है इससे हम दो फंदे उल्टे बना देंगे। ये जो खींचने वाला है इसे बैक साइड पर हम ऐसे खींच देंगे। अब धागे को हम देखिए अपनी तरफ लेकर आएंगे। ये जो तीन उल्टे दिख रहे हैं इसमें से दो बनाएंगे, एक और ये दो। धागे को पीछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा, इन दोनों को थोड़ा सा लूज करेंगे। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। अब देखिए दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब हमने जो दो का एक करके यहाँ फंदा कम किया है उसके लिए अब हम जाली यहाँ पर बनाएंगे, क्योंकि पहले हमने जाली बनाई थी ये जो दो फंदे उल्टे हैं इसके यहाँ पर, लेकिन अब ये जो जाली से फंदा बढ़ गया है, धागा अपनी तरफ करेंगे और इसको हम यहाँ सीधा बुन देंगे, तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे बना देंगे। धागे को पीछे ले जाएंगे, ये जाली से बनाए हुए फंदे को सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे सीधे बुनने हैं तो जाली से फंदा बढ़ जाएगा, एक और ये दो। अब ये जो तीसरा फंदा है इसको पलट के ऐसे सीधा करेंगे, ये सीधा ये उल्टा, बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। इसके लिए हमने जाली से यहाँ फंदा पहले ही बढ़ा लिया था। धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। ये देखिए स्टिच को छोड़कर यहाँ तक जो डिजाइन बनाया इसी को फिर से रिपीट करना है। तो इस धागे को इस तरह से हम पकड़ेंगे और फोल्ड करके अपनी तरफ ऐसे रख लेंगे। टाइट वाले को पकड़ेंगे और दो फंदे उल्टे बना देंगे। खींचने वाले को बैक साइड पर ऐसे खींच देंगे। फिर से इसको फोल्ड करके अपनी तरफ ऐसे ले आएंगे। दो धागे में से एक टाइट है एक लूज है। टाइट वाले से दो फंदे यहाँ उल्टे बना देंगे। खींचने वाले को बैक साइड पर खींच देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो। धागा पीछे ले जाएंगे, ये उल्टा ये सीधा। इस तरह से दो फंदे को लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो। यहाँ दो का एक करने से जो फंदा कम हो गया, धागा अपनी तरफ ले आएंगे। इस फंदे को सीधा बनाएंगे तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। धागा अपनी तरफ और दो फंदे ये उल्टे बनाएंगे। फिर से धागा पीछे करेंगे, जाली से बने हुए फंदे को सीधा बनाएंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। अब इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे, ये सीधा ये उल्टा। बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। दो फंदे ये उल्टे। आपके जितने भी फंदे हों यही बीस बीस फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट कीजिए। लास्ट के चार फंदे हमारे डिजाइन के हैं और एक स्टिच है। ऐसे फोल्ड करके अपनी तरफ लाएंगे, दो उल्टे और इसे बैक साइड पर खींच देंगे। फिर से फोल्ड करके अपनी तरफ करेंगे, टाइट वाले को ऐसे पकड़ लेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे। खींचने वाले को फिर से बैक साइड पर खींच देंगे और लास्ट का स्टिच है इसे हम उल्टा ही बुन देंगे। पांच सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। छठी सिलाई उल्टी साइड से। जो फंदे आपको जैसे दिखे वैसे ही करते हुए इस छठी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो मैं इसे बना लेती हूँ। जहाँ पर फंदे सीधे दिखेंगे उनको सीधा बनाएंगे, जो उल्टे दिखेंगे उनको उल्टा बनाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए छठी सिलाई को मैंने कंप्लीट कर दिया है। अब आ जाइए इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर। सातवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका हम उल्टा बनाएँगे, फिर अपने धागे को इस तरह से फोल्ड करके अपनी तरफ ले आएँगे। टाइट वाले को पकड़ेंगे और दो फंदे उल्टे बना देंगे। लूज वाले को बैक साइड पर ऐसे खींच देंगे। फिर से फोल्ड करके अपनी तरफ ले आएँगे और दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक और ये दो। और ये जो खींचने वाला है इसे बैक साइड पर ऐसे खींच देंगे। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे। देखिए दो फंदे यहाँ उल्टे हैं तो इनमें से एक फंदा उल्टा बना देंगे। धागे को पीछे ले जाएँगे, ये उल्टा ये सीधा, इन दोनों को थोड़ा सा लूज कर लीजिए। आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागे को अपनी तरफ करेंगे, देखिए एक और ये दो फंदे यहाँ अब सीधे हो जाएँगे, एक और ये दो। तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे ये उल्टे। फिर से धागा पीछे करेंगे और दो फंदे ये सीधे, एक और ये दो। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे सीधे बनाएँगे तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। अब एक फंदा ये उल्टा। तो ये देखिए स्टिच को छोड़कर यहाँ तक का जो डिजाइन बनाया इसी को फिर से रिपीट करना है। ऐसे धागे को फोल्ड करके अपनी तरफ ले आएंगे, टाइट वाले को पकड़ेंगे और दो उल्टे बनाएंगे, लूज वाले को बैक साइड पर खींच देंगे। फिर से फोल्ड करके अपनी तरफ ले आएंगे और दो फंदे ये उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो। अब इसको हम बैक साइड पर ऐसे खींच देंगे। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, ये उल्टा ये सीधा, इन दोनों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब दो फंदे ये सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे सीधे बनाने से यहाँ जाली से फंदा फिर से बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, ये देखिए। अब धागा पीछे करेंगे और जाली से बने हुए दो फंदे हम सीधे बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। तो यहाँ पर फंदा बढ़ गया है, इसको लेंगे और पलट के सीधा कर देंगे। बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे तो फंदा कम हो गया। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। अब हमें ये वाला डिजाइन बनाना है तो धागे को ऐसे फोल्ड करेंगे, अपनी तरफ लाएंगे, टाइट वाले से दो फंदे उल्टे बुन देंगे, लूज वाले को बैक साइड पर खींच देंगे।
फिर से देखिए इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, अपनी तरफ लाएंगे, टाइट वाले को पकड़ के दो फंदे उल्टे बुन देंगे। अब इस लूज वाले को बैक साइड पर खींच देंगे। लास्ट का फंदा स्टिच है, इसे उल्टा बुन देंगे। सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आज ये इसकी आठवीं सिलाई और उल्टी साइड पर आठवीं सिलाई पर जो फंदे जैसे दिखे वैसे ही बुनकर इसे कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर स्टार्टिंग में मैंने पांच उल्टे बनाए हैं। अब यहाँ पर ये एक ही फंदा सीधा दिख रहा है तो इसको सीधा बनाएंगे। आगे जो उल्टे हैं उनको उल्टा और जो सीधे हैं उनको सीधा बनाते हुए सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आठ सिलाइयाँ कंप्लीट करने के बाद हम आ गए हैं इसकी नौवीं सिलाई और सीधी साइड पर। नौवीं सिलाई पर देखिए पहले फंदे को इस तरह से उल्टा बनाएंगे, धागे को फोल्ड करके अपनी तरफ ऐसे हम ले आएंगे। अब ये जो टाइट वाला है इससे हम दो फंदे उल्टे बुन देंगे, लूज वाले को बैक साइड की तरफ खींच देंगे, फिर से इसको अपनी तरफ ऐसे फोल्ड करके हम ले आएंगे। अब ये जो टाइट वाला है इससे दो उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो, और लूज वाले को बैक साइड पर ऐसे हम खींच देंगे। अब यहाँ पर देखिए लास्ट फंदा उल्टा बचा हुआ है तो धागा पीछे ही रखेंगे, ये उल्टा ये सीधा, इन दोनों को थोड़ा सा लूज करके आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो यहाँ से तो हमारे फंदे कम हो गए हैं और यहाँ हमारे देखिए जाली से फंदे बढ़ रहे हैं। तो ये तीन फंदे बनाने के बाद अब धागा अपनी तरफ करेंगे और एक, दो और ये तीन। तो आप देख सकते हैं ये वाली जाली को मिला करके यहाँ चार फंदे बढ़ गए हैं। जो चार यहाँ उल्टे चल रहे थे वो यहाँ वापस हमारे पूरे हो गए हैं। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब यहाँ पर फिर से जाली डालनी है तो धागा अपनी तरफ ले आएंगे और दो फंदे हम सीधे बना देंगे। तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे, ये सीधा और ये उल्टा, बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो ये देखिए स्टिच को छोड़कर यहाँ तक जो डिजाइन बनाया है इसी को बार बार रिपीट करना है। तो ऐसे अपनी ऊन को फोल्ड करके अपनी तरफ लाएंगे, टाइट वाले से दो फंदे उल्टे बुन देंगे, लूज वाले को बैक साइड पर ऐसे खींच देंगे। फिर से फोल्ड करके अपनी तरफ लाना है और धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, फिर इसे हम बैक साइड पर ऐसे खींच देंगे। एक उल्टा फंदा बचा हुआ है, ये सीधा है, इन दोनों को थोड़ा सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे, दो फंदे ये सीधे। अब यहाँ पर जाली डालनी है तो धागा अपनी तरफ करके ये तीन फंदे यहाँ सीधे बनाए तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर से धागा पीछे और तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे सीधे बना देंगे तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। अब इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। लास्ट में देखिए पाँच फंदे बचेंगे, बाकी के डिजाइन ऐसे ही रिपीट करते जाना है। ऊन को फोल्ड करके ऐसे अपनी तरफ़ लाएँगे, टाइट वाले को पकड़ के इसे दो फंदे उल्टे बुन देंगे, इसको हम बैक साइड पर खींच देंगे। फिर से फोल्ड करके अपनी तरफ़ लाएँगे और देखिए टाइट वाले से दो उल्टे बुन देंगे, इसको फिर बैक साइड पर खींच देंगे। लास्ट का स्टिच है इसे उल्टा बुन देंगे। नौ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। दसवीं सिलाई है उल्टी साइड पर। जो फंदे जैसे दिखें वैसे ही बनाते जाना है। देखिए एक, दो, तीन और ये चार, पाँच। अब यहाँ पर भी कोई सीधा फंदा नहीं बचा है। छः और ये देखिएगा सात, आठ और ये नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। स्टार्टिंग में यहाँ पर देखिए बारह फंदे उल्टे आने के बाद यही दो फंदे बचे हैं जो हमें सीधे बुनने हैं। यही दो दो फंदे सीधे आएँगे बीच वाले और बाकी सारे उल्टे होते चले जाएँगे। तो मैं दसवीं सिलाई को बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से दस सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। यही दस दस सिलाइयाँ इसमें बार बार रिपीट करते जाना है तो आपका इस तरह से सुंदर सा डिजाइन बनता चला जाएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको डिजाइन भी पसंद आया होगा और मेरा बताने का तरीका भी पसंद आया होगा। इसके नेक्स्ट बार की जो स्टार्टिंग है वो जैसे मैंने यहाँ से पहली सिलाई बताई वैसे ही बुनना है। पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए, ये चार फंदे का डिजाइन बनेगा, फिर चार उल्टे हो जाएँगे, तीन सीधे, दो उल्टे, तीन सीधे और चार उल्टे। फिर से चार फंदे का ये डिजाइन बनेगा, फिर चार उल्टे, तीन सीधे, दो उल्टे, तीन सीधे, चार उल्टे। ऐसे करते हुए इसकी ये नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.